अज़े बन में चन्नल कुमरा प्लोग का अपना यूटूब चैनल एसी कलास्यस में स्वागत हैं तो चलिए मेरे दोस्त बहुत बहुत ही बड़ा बड़ा नूज और बहुत ही बड़ा बदलाप फिर से कर दिया विहार पॉल टेकनिक और इस वार क्या किया है मेरे दोस्त की जो सेकेंड रौंड का एलाइट मेंट रिजल्ट निया पो कैंसिल कर दिया क्या फिर से रिजल्ट देगा सिर्फ लेप्टन्या यह जो डौनलोड किया है उसी पहुट और हम लोग वैसे ही डायरेक्ट क्रों पर गूगल when क्रोम जैसे ही खोलेंगे मेरे दोस्त और क्रोम खोलके बीजी इसी लिखेंगे क्या बी कि दिएसी इन्टर मारेंगे और इन्टर जईसी ना मारेंगे मेरे दोस्त यहां पर कल लिख रहा था ना फार्च्ट यहां ती सेकेंड अलॉट मेंट पोल act टेकिनिक का तो उसके लिए यहां पर हम लोग आएंगे नोटीस में क्या और एक बाता और बतालते हैं कि वो जो पारामेटिकल का थाना एलॉटमेंट लेटर वो फर्स्ट एलॉटमेंट लेटर बोले थे कि तीस तारीक को ही आएगा तो हम लोगों को तीस तारीक को डिसी सी पारामेटिकल और पार्टेम पारामेटिकल दोनों का एवलेबल कर दिया ह यहां पर देखिए आप लोगों को लेटेस्ट अपडेट में जाना है और यहां पर पढ़ना है कि कौन है DCCP तो देखिए यहां पर क्या है यहां पर देखिए साफ लिग दिया है मेरे दोस्त कि विग्यापन BCCC दिनांग 169 के क्रम में बिहार राज सरकारी छेट पोल्टेक्निक संस्थां डिप्लोमा अस्थर पर जो परवेश है तू ऑनलाइन कांसलिंग BCCC किया था पीई के लिए वो सभी स्टूडेंट को सुचित किया जाता है कि तक्नीकिन कारण बस वहें तक्नीकिन सर्वारी के कारण सीटो का क्या किया मेरे दोस्त वो थोजना सीटो में जो विवरन कुछ इस टेकनीकल एरर के कारण त्रूटी आ गया इसलिए सेकेंड रांड आउनलाइन सीट अलॉट्मेंट को राद करते हुए सेकेंड एलॉट्मेंट के लिए नया एक पुना निर्धारित किया गया है टाइम टेवल वो देखिए सेकेंड रांड हम लोगों को 28 को दिया था व अधिशन होगा 10 से 13 तरिक तर अथा इसका भी एडवीशन होगा दुर्गापुजा बाद और पोल्टेकनिक भी एडवीशन होगा दुर्गापुजा बाग तो चलिए मिरे दोस्त यह नोटी सभी तक पहुंचा दे नहीं तो क्या करेंगे सभी कॉलेज चले जाएंगे और परसानी हो जाएगे किलिए मेरे दोस्त चलिए थाइंगे